ओम शांति। आज आपका 121वें दिन का ईश्वरी वरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि आध्यात्मिकता में भी हमें मदद चाहिए होती है और आत्माओं की जो कि निमित्त बनी हुई आत्माएँ हमसे काफ़ी पहले आई हुई हैं इस ज्ञान में और जो कि इस पथ पर चल चुकी हैं और उन्होंने सारे विघ्न अपने जीवन में पार किए हुए हैं। वो भी काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार में ऊपर चढ़े, गिरे, ऊपर चढ़े, गिरे और वो अनुभवी मूर्त बन चुके हैं, जिस कारण से वे अपने सारे जो कर्म करते हैं, अनुभवों के कारण करते हैं। और अब वो जानते हैं कि कैसे क्रोध के किस, कितने प्रकार के रूप आते हैं, अहंकार के कितने प्रकार के रूप आ सकते हैं। कोई कैसे आपको आकर के उल्टा सीधा बोल करके भी आपको उच्च नीच अवस्था में ला सकता है। और वो इस सब कुछ चीज़ को पार कर करके परमात्मा से शक्तियाँ प्राप्त करके औरों को देख करके कि उन्होंने कैसे इस विघ्न को पार किया, उन्होंने कैसे इस परिस्थिति को पार किया, उन्होंने कैसे किसी की निंदा को, किसी ने आपके आकर के बेइज्जती करी, उसको कैसे उन्होंने पार किया। तो परमात्मा ने सिखाया कि जब तक आप औरों को देखते नहीं हो, तब तक आपके अंदर वो ब्लेसिंग्स, वरदान प्राप्त नहीं होते हैं। तो इसलिए अच्छा संग रखना भी ज़रूरी है। इसलिए हम जो ब्रह्म कुमारी इसमें हम सेंटर जा कर के अच्छे लोगों के पास में जा कर के उनसे मिलते हैं और जुलते हैं, उनके साथ में रहते हैं, उनको देखते हैं सेवाएँ कैसे कर रहे हैं वो, और उनसे वो चीज़ें सीखते हैं कि लाइव फ़िज़िकल फॉर्म में आप कैसे सीखें कि कर्म कैसे किए जाते हैं। तो आइए देखिए आज बाबा कहते क्या है इस वरदान में। बाबा कहते हैं निमित्त बनी हुई आत्माओं द्वारा, जो निमित्त बनी हुई हैं इंस्ट्रूमेंटल सोल्स हैं, उनके द्वारा कर्मयोगी बनने का वरदान प्राप्त करने वाले। तो कर्मयोगी हम देखते हैं जो इंस्ट्रूमेंट सोल्स होती हैं, जो कि कर्म कर रही होती हैं, उनको देखते हैं कि वो हर सिचुएशन को कैसे पार करते हैं, बिना क्रोध के, बिना अहंकार के, बिना ईर्ष्या के, है ना। तो कर्म करते हुए किसी ने कुछ आके किसी के बारे में खुसापानी करी, लेकिन आपने उस चीज़ को बंद कर दिया, रोक दिया, आपने बताया तो वो आत्मा के अंदर तो बहुत अच्छे गुण है, आप उनके बारे में बुरा क्यों बोल रहे हो। तो ये सारी चीज़ें हम देखते हैं सेंटर पे करते हुए आत्माओं को। बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कि पर चिंतन करते हैं, पर दर्शन करते हैं, पर दोष देते हैं, लेकिन हम जब देखते हैं कि बड़ी दादियाँ, जो बड़ी बहनें हैं, बड़े भाई जी लोग हैं, वो इन बातों से बिल्कुल न्यारे और प्यारे रहते हैं और कर्म करते हुए बोलते हैं परमात्मा को याद करो, अच्छे गुणों को देखो, शुभ भावना दो, शुभकामना दो, और वो स्वयं उस स्थिति में रहते हैं, तब जाके लगता है कि हाँ ये चीज़ पॉसिबल है। नहीं तो सिर्फ ज्ञान सुनने से लगता है कि कैसे होगा, कैसे कर पाऊंगा, मैं कैसे कर पा सकता हूँ या कर पा सकती हूँ। तो हमें, हम दुविधा में रहते हैं। इसलिए कहते हैं संगत में रहना बहुत ज़रूरी है। तो संग अच्छा होगा तो ऑटोमेटिकली ये ज्ञान की धारणाएं भी आसानी से हो पाएंगी। इसलिए हम मुरली के लिए हम सेंटर जाते हैं, सेंटर पे जाके सुनते हैं। घर में तो कोई भी सुन सकता है मुरली बैठ करके या इस ईश्वरीय वरदान को सुन सकता है, लेकिन जब हम सेंटर में जाते हैं और आत्माओं के संग में आते हैं, उनके गुण देखते हैं, तब जाकर के हमें लगता है कि हाँ वो कर सकते हैं तो मैं भी कर सकता या कर सकती हूँ। तो परमात्मा कहते हैं निमित्त बनी हुई आत्मा द्वारा कर्मयोगी बनने का, कर्म करते हुए कैसे हम परमात्मा की याद में रहें, कैसे हम गुणों को इस्तेमाल करके कर्म करें, ये सीखना जरूरी है। कर्म तो हर कोई कर लेता है, लेकिन वो साधारण कर्म बन जाते हैं। लेकिन ज्ञानी तू बन करके, योगी तू बन करके और परमात्मा के गुण और शक्ति को इस्तेमाल करके कर्म करना ताकि हमारा कोई विकर्म ना बने, पाप कर्म ना बने, उसको कहते हैं कर्मयोगी आत्मा। तो कर्मयोगी बनने का वरदान प्राप्त करने वाले मास्टर वरदाता भव। तो हम, हम अगर और आत्माओं को देखते हैं वो कर्म कैसे करते हैं और शुद्ध कर्म कैसे करते हैं, अच्छे कर्म कैसे करते हैं, उनको अगर हम देखते हैं गुणों के द्वारा, शक्ति के द्वारा कैसे कर्म किए जाते हैं, कैसे विघ्नों को पार किया जाता है, कैसे किसी सिचुएशन को जिसमें क्रोध आया हो, अहंकार आया हो किसी को आपके ऊपर, उस सिचुएशन को कैसे पार करना। तो परमात्मा बोलते हैं आप जब उनको देख करके आप भी उनको कॉपी करते हो, कर्मयोगी बनते हो, तो आप भी किसी के लिए वरदाता बन जाते हो। कैसे देखें आज बाबा कहते हैं जब कोई भी चीज साकार में देखी जाती है, फिजिकली आप जब देखते हो किसी को ये करते हुए, तो उसे जल्दी ग्रहण किया जा सकता है। नहीं तो ज्ञान सुनना आसान है, लेकिन ज्ञान को अप्लाई कैसे करें, प्रैक्टिकली कैसे देखें किसी ने क्रोध की अवस्था में किसी ने किसी की निंदा करी तो उसने कैसे इस चीज को पार किया, कैसे किसी ने निंदा को सहन करते हुए भी किसी को वरदान और दुआएँ कैसे दी। ये जब तक हम देखते नहीं किसी को करते हुए तब तक हमें लगता है हो कैसे सकता है, मैं तो नहीं कर पाऊँगा, मेरे से नहीं हो सकता, हम ये सोचते हैं। परमात्मा कहते हैं अच्छी संगत में रहने से, परमात्मा की संगत तो सबसे ऊँची संगत है, लेकिन उसके साथ जो भाई बहन है ब्रह्मा कुमारी इसमें उनके साथ में रहने से वो कैसे करते हैं, सिचुएशन को कैसे पार करते हैं, तब मजा आता है। तो परमात्मा कहते हैं इसलिए निमित्त बनी हुई जो श्रेष्ठ आत्माएँ हैं, जो निमित्त मतलब इंस्ट्रूमेंटल सोल्स हैं, दादियाँ हो गई, बड़े वरिष्ठ भाई बहन हो गए, आत्माएँ हैं, उन्हें उन्हों की सर्विस, वो कैसे सर्विस कर रहे हैं, उन्हों का त्याग, उन्होंने कैसे त्याग किया हुआ है ना। त्याग, त्याग सिर्फ ये नहीं होता कि घर बार छोड़ दिया, धन दौलत छोड़ दी। त्याग मतलब उन्होंने अहंकार का त्याग, ईर्ष्या का त्याग, घृणा का त्याग, नफरत का त्याग, है ना, और अहंकार क्रोध का त्याग, ये सारी चीजों का त्याग कैसे किया हुआ है, है ना। ऊंच नीच की बातों का त्याग किया कैसे करा हुआ है, इधर उधर की बातें ना करना, इसका त्याग कैसे किया हुआ है, देखते हुए भी ना देखनी बुरी चीजें, सुनते हुए भी ना सुननी बुरी चीजों, इसका त्याग कैसे किया है। वो तो एक्सपीरियंस्ड है ना, वो तो आपकी एक्सपीरियंस्ड आत्मा है जो कि आपको सिखा सकती हैं। तो उनका त्याग, उनकी सर्विस, उनका स्नेह, सर्व के सहयोगीपन का प्रैक्टिकल कर्म देखकर, किसी ने आपकी बेइज्जती करी लेकिन तब भी आप उनका सहयोग कर रहे हो, ये तो महात्मा जैसे कर्म जो कि परमात्मा ने हमें सिखाया है, जो हम ब्रह्म कुमारी में करते हैं और हम सीख रहे हैं ये करना।
कर्म देखकर जो प्रेरणा मिलती है वही वरदान बन जाता है, वो हमारे लिए वरदान बन जाता है है ना। तो दुनिया तो यही तो चाहती है, हे प्रभु मेरे को दुख से मुक्त करो, तो परमात्मा कहते हैं पहले औरों को दुख देना बंद करो और और जो दुख देते हैं आपको उसको सहन करना सीखो। तो ये जब तक हम प्रैक्टिकल में नहीं देखते हैं किसी को करते हुए और किसी और को देखते नहीं कि वो कैसे किसी ने दुख भी देने की कोशिश करी लेकिन उसको भी उसने मोड़ के मरोड़ करके उसको सुख में परिवर्तन कर दिया और औरों को भी सुख दिया, जिसने बेइज्जती करी उसको भी फूल की बरसात करी। तो ये जब हम प्रैक्टिकल में देखते हैं दादियों को, वरिष्ठ भाई बहनों को करते हुए, तो हमें वो वरदान जैसे लगता है कि हाँ ये मैं भी कर सकता हूँ, तो वरदान तब महसूस होता है। फिर बाबा कहते हैं जब निमित्त बनी हुई आत्मा को कर्म करते हुए इन गुणों की धारणा में देखते हो तो सहज कर्मयोगी बनने का जैसे वरदान मिल जाता है। लेकिन घर में बैठे बैठे मुरली सुन ली, पढ़ ली, हाँ और सब कुछ समझ आ गया, लेकिन आप संगठन में नहीं रहे तो उसका असर नहीं होता है, मुश्किल लगती सारी बातें फिर सुनते हुए। जो ऐसे वरदान प्राप्त करते रहते वह स्वयं भी मास्टर वरदाता बन जाते हैं। तो आप जब औरों को देखते हुए करते हुए देखते हो कि उन्होंने कैसे सिचुएशन को पार किया, उनसे आप बातचीत करते हुए पूछते हो आपने कैसे किया, और जब आपको समझाते हैं प्रैक्टिकल में और आपने वो देखा, किसी ने सिर्फ बोलते हुए नहीं सुना आपने, लेकिन किसी को देखते हुए करा आपने देखा, तो फिर आप आकर के घर में अपने घर बार में भी उसी चीज़ को अपना सकते हो और आप अपने घर बार में भी शांति सुख ला सकते हो। इसलिए ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से जुड़ें, वहाँ सीखें सिर्फ नहीं, वहाँ देखें भी कि कैसे किया जाता है। कुछ आत्माएं बहुत अच्छे से करती हैं, कुछ आत्मा अभी भी सीख रही हैं, तो जो अच्छी आत्मा, जो अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं उनके साथ में आप जुड़ें, ताकि अच्छे स्टूडेंट्स के साथ रह के आप भी एक अच्छा स्टूडेंट बने आध्यात्म का। तो आज का ये वरदान, ईश्वर वरदान, आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, आप घर में सेफ रहें। ओम शांति।